नमस्कार, स्वागत है आप सभी का यूपी NHM सत्रह हज़ार भर्ती में लेटेस्ट अपडेट में। दोस्तों, कैसे आप सभी? उम्मीद है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। और यूपी NHM सत्रह हज़ार vacancy में joining का इंतजार कर रहे होंगे कि कितनी जल्दी यूपी NHM सत्रह हज़ार vacancy की joining प्रक्रिया शुरू की जाए। हम लगातार आपको यूपी NHM सत्रह हज़ार vacancy से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट आपको दे रहे हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपके लिए यूपी NHM सत्रह हज़ार vacancy के लिए महत्वपूर्ण अपडेट आपके लिए लेकर आए हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि you UP NHM सत्रह हज़ार vacancy की joining प्रक्रिया कब तक शुरू की जाएगी और joining के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट होंगे अनिवार्य, कितने नंबर के अभ्यर्थियों की joining प्रक्रिया हो सकती है। तो दोस्तों, अभी हमारे चैनल Sarkari RNA1 को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए और वीडियो को पूरा देखिए, तभी आपको संपूर्ण जानकारी मिल पाएगी, क्योंकि आज का यह वीडियो यूपी NHM भर्ती से संबंधित महत्वपूर्ण होने वाला है। दोस्तों, जैसा आप सभी अभ्यर्थियों को मालूम होगा कि यूपी NHM सत्रह हज़ार vacancy की परीक्षा हो चुकी है और सभी अभ्यर्थी बार-बार ये सवाल कर रहे हैं कि यूपी NHM सत्रह हज़ार vacancy की joining प्रक्रिया कब तक प्रारंभ की जाएगी। तो हम ऐसे अभ्यर्थियों को आप बता दें कि यूपी NHM सत्रह हज़ार vacancy के लिए joining प्रक्रिया की जो सूचना ऑफिशियल अपडेट जारी की जाएगी वो लगभग 10 से 15 दिन के अंदर जारी की जा सकती है। विभिन्न मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक यूपी NHM सत्रह हज़ार वैकेंसियों के लिए जो सूचना आयोग जारी करेगा वो लगभग 10 से 15 दिन के अंदर जारी कर सकता है, क्योंकि आपको तो मालूम होगा कि यूपी में स्वास्थ्य विभाग में जितने भी पद खाली पड़े हैं उनको जल्द से जल्द भरने का आदेश सीएम योगी ने दे दिया है। मतलब साफ है दोस्तों कि यूपी NHM सत्रह हज़ार vacancy की जो joining प्रक्रिया शुरू की जा सकती है वो 10 से 15 दिन के भीतर शुरू की जा सकती है। यूपी NHM भर्ती के लिए सबसे पहले आयोग अपनी ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से सूचना जारी करके ये दिखाएगा कि यूपी NHM भर्ती की joining प्रक्रिया इस दिन से शुरू की जाएगी। यूपी NHM भर्ती की ऑफिशियल अपडेट के माध्यम से ये भी बताया जाएगा कि यूपी NHM सत्रह हज़ार vacancy में कौन-कौन से अनिवार्य डॉक्यूमेंट लगेंगे। तो यूपी NHM सत्रह हज़ार vacancy में अगर आप joining पाना चाहते हैं तो आप अपने सभी डॉक्यूमेंट को तैयार रखें। जैसे ही यूपी NHM सत्रह हज़ार vacancy की ऑफिशियल अपडेट जारी की जाएगी तब आपको joining प्रक्रिया के लिए बुलाया जाएगा। जितने भी सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं उनको यूपी NHM सत्रह हज़ार vacancy में अभ्यर्थी को joining प्रक्रिया के लिए उपस्थित होना होगा। अगर आपके डॉक्यूमेंट में किसी भी प्रकार की कोई गड़बड़ी पाई जाती है तो आपकी joining प्रक्रिया उसी क्षण रद्द की जा सकती है। इसलिए दोस्तों, यूपी NHM भर्ती में joining के लिए आप अभी से अपने सभी डॉक्यूमेंट को तैयार रखिए और जल्द से जल्द joining पाइए।